वैष्णवी इजी लाइफ में आप सबका स्वागत है। आज मैं नींबू के अचार बनाऊंगी, नमक और मसाले वाला। nimbu ka achar मीठा भी बनता है या गुड़ या चीनी डाल के बना सकते हैं, लेकिन आज मैं नमक और मसाले वाला बनाऊंगी, मीठा अचार नहीं बनाऊंगी। ठंडियों में नींबू मिल जाते हैं आसानी से, गर्मियों में अच्छी पीस नहीं आती है उतना। आजकल आते हैं, ये थोड़ा सा टाइट नहीं रहते हैं, पतले छिलके वाले होते हैं। तो इसको हम पहले अच्छी तरह से धोकर पानी सुखा लिए एक घंटा धूप में। अब हम इसको काट लेंगे इस तरह से। आप चाहें तो ऐसे चार ही करके रख दें। आप चाहें तो ऐसे चार टुकड़ा कर लें। अगर आप ज़्यादा छोटा चाह रहे हो तो एक नींबू में आठ भी कर सकते हैं। आप जैसे पसंद करते हो उस तरह से कर लें। इसी तरह से हम जितना नींबू बचे हैं काट ले रहे हैं। नींबू काट के तैयार कर लिए। जो थोड़ा बड़ा नींबू था उसको हम आठ टुकड़े कर लिए, जो छोटा साइज था उसमें हम चार ही किए। ये हमारा आधा किलो नींबू है। आप जितना चाहें उतना बना सकते हैं। आप जितना बीज निकाल सकें उतना बीज निकाल दें। नींबू का बीज का टेस्ट अच्छा नहीं होता है। काफ़ी निकाल लिए हैं। इसी तरह से हम बीज निकाल लेंगे। इसमें हम डाल ले रहे हैं नींबू को। नींबू का बीज भी निकाल लिए। हो सके ज़्यादा से ज़्यादा बीज निकालने की कोशिश करें। इसका जूस है, इसी में डाल दे रहे हैं। इतना बीज निकला है। और इसमें हम आधा छोटा चम्मच हल्दी डाल देंगे और डेढ़ चम्मच नमक डाल देंगे। रेगुलर का नमक है जो डेली यूज खाने में करते हैं। इसको हम ऐसे मिक्स कर ले रहे हैं। आप चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं। नमक और हल्दी अच्छी तरह से मिक्स कर लिए। इसको हम चार पाँच दिन के लिए धूप में रखेंगे, क्योंकि ये नींबू का छिलका जो होता है बहुत कड़ा होता है, जल्दी गलता नहीं है। धूप में रखेंगे थोड़ा जल्दी हो जाएगा, नहीं तो ये कम से कम पच्चीस दिन या एक महीना लग जाता है गलने में। और जब आप धूप में रखें तो ऐसे थोड़ा सा इसको पलटते जाएं, ऊपर से एक पतला कपड़ा डाल दें ताकि बाहर की धूल मिट्टी ना जाए। पाँच दिन के बाद आज हम nimbu ka achar बनाएंगे। नमक और हल्दी लगा के हम पाँच दिन लगातार इसे धूप में रखते रह गए कि ताकि नींबू का छिलका जो बहुत कड़ा होता है थोड़ा गल जाए। आज इसे हम बनाएंगे। धूप में रखे थे तो हम इसको ऐसे पलटते जाते थे। तो हम मसाले जो लिए आपको दिखा दे रहे हैं। ये दो चम्मच सौंफ है, दो चम्मच जीरा है और डेढ़ चम्मच ये लाल मिर्ची है जो घर के ही पिसी हुई है।
ये इसे कलौंजी भी बोलते हैं, कहीं कहीं मंगरेल भी बोलते हैं। आप देख लें अच्छी तरह से। ये भी है डेढ़ चम्मच। ये काला नमक है एक चम्मच। और नींबू और हल्दी मिलाते समय हम सादा नमक डाल दिए थे जितना ज़रूरत था। हम ये दोनों मसालों को भून कर पीस लेंगे, इसे नहीं भूनेंगे, साथ में पीस लेंगे। गैस ऑन कर दिए, कढ़ाई गर्म हो गई। इसमें हम सौंफ और जीरा को डालकर भून लेंगे। जब इसमें चटचटाने की आवाज़ आने लगेगी तो इसको हम उतार के ठंडा करके मिक्सी में या सिल पे जैसे व्यवस्था आपको हो वैसे पीस लें। और इन मसालों के साथ हम आपको तेल दिखाना भूल गए, साइड में रख दिए थे, तो हम इस तेल को गरम कर लेंगे, उसके बाद ठंडा करके तब अचार में यूज़ करेंगे। और मसाले भून ले रहे हैं जब तक। मसाले हम भून लिए, इसमें चटचटाने की आवाज़ आ रही है, गैस ऑफ़ कर देंगे और मसाले निकाल ले रहे हैं इसमें, ठंडा करके पीस लेंगे, तेल भी गरम कर लेंगे हम। अब तेल गरम कर लेंगे, डेढ़ सौ ग्राम भी हमारा सरसों का तेल है। जब तेल में धुआँ आने लगेगा तब गैस बंद कर देंगे, ठंडा करके तब मसाले में यूज़ करेंगे। तेल को हम गरम करके ठंडा कर लिए, इसमें निकाल ले रहे हैं। मसाले इसमें मिक्स करेंगे। नींबू में ज़्यादा मसाले नहीं लगते हैं, इतना मसाला काफ़ी है। ये मसाले हैं जो अभी हम भूने, जीरा, सौंफ और मंगरेल, और ये काला नमक है। नमक हम इसमें पहले स्वाद अनुसार डाल दिए थे, आज नमक नहीं डालेंगे, जब हल्दी मिक्स कर रहे थे पाँच दिन पहले धूप में रखने के लिए। लाल मिर्च डाल देंगे। और ये तेल डाल देंगे। सारे मसाले मिक्स करेंगे आराम आराम से। इस नींबू में मसाला अच्छी तरह से लिपट गया, इतना ही मसाला डालें। हमने एक, एक कंटेनर ले लिए हैं। आप ऐसे प्लास्टिक का ना यूज करें, शीशे का बर्तन यूज करें। इसे गर्म पानी से धोकर अच्छी तरह से धूप में सुखा लें। अगर इसमें पानी लगा रहेगा तो आपका अचार ख़राब हो सकता है। ऐसे चम्मच यूज कर रहे हैं वो भी सूखा होना चाहिए। अगर गीला चम्मच पानी में भीगा हुआ यूज करेंगे तो अचार ख़राब हो जाएगा। हम इसमें भर ले रहे हैं।
अचार हम इस डिब्बे में भर लिए और आप कोई भी चम्मच भीगा और हाथ भीगा कभी ना लगाएँ अचार में, चाहे वो कोई भी अचार हो, आम का, नींबू का, आंवला, मिर्च किसी का हो तो ख़राब नहीं होगा। हम तो दो दो तीन तीन साल अचार रखते हैं, कभी नहीं ख़राब होता है। अगर आप इसे जल्दी खाना चाहें, सोचें जल्दी गल जाए तो इसे धूप में रखें कम से कम आठ दिन तक। अगर आपको जल्दी ना हो तो ऐसे ढक्कन लगा के आप रख दें, कम से कम ये पच्चीस या तीस दिन में खाने लायक होगा, क्योंकि नींबू का छिलका मोटा होता है, कड़ा होता है, जल्दी गलता नहीं है। अगर ये वीडियो हमारी आपको अच्छी लगे अचार के तो लाइक या शेयर ज़रूर करें। एक बार आप ज़रूर बनाएं, अपने अनुभव के हमारे साथ शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन बटन दबा लें। बेल आइकन बटन दबाने से जो नई रेसिपी मैं डालूंगी आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुंच जाएगा।